हाँ सही है। अच्छा देखो, अब हम लोगों ने करना है Central Processing Unit. तो बेसिकली प्रोसेसर फंडामेंटल्स में जो आप लोगों ने असेंबली लैंग्वेज और मॉनिटरिंग सिस्टम किया था, उसी उसका एक पहला, सबसे पहला सब पार्ट है ये। सही सब टॉपिक समझ लो उसको। सही है। तो Central Processing Unit जो है, असेंबली लैंग्वेज और मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम की ऑलरेडी क्लासेज जो हैं वो यूट्यूब पे अपलोड हो चुकी हैं। और अब हम लोगों ने एक छोटा सा हिस्सा करना है इसका सीपीयू। इंशाल्लाह आज की क्लास एक होगी और कल इसको हम लोग ख़त्म कर लेंगे। सही है। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूँ, सब चीज़ें इसकी बिल्कुल बेसिक से करनी है। और जितना भी कंटेंट है ये वही वाला चैप्टर है जिसमें आपको चीज़ें याद करनी पड़ती हैं। सही है। तो ये एक तरीके से आप लोगों का मेमोरी बेस्ड चैप्टर है। सही है। तो चीज़ों को समझते हैं, जितना रिलेट कर सकते हैं रिलेट करते हैं, ताकि आप लोगों के लिए याद करना आसान हो जाए। सही। तो सबसे पहली चीज़ जो Central Processing Unit में है आप लोगों के लिए, वो है आपका इस चैप्टर के जो नाम है वो है Central Processing Unit आर्किटेक्चर। तो हम इस आर्किटेक्चर के बारे में बात करेंगे, कंप्यूटर सिस्टम के बारे में बात करेंगे कि आपका जो कंप्यूटर है वो अरेंज कैसे हुआ होता है, कैसे उसका डिज़ाइन क्या होता है, उसका आर्किटेक्चर क्या होता है। तो उस चीज़ को हम लोग डिस्कस करते हैं। सही है। तो मेन चीज़ जो है इस चैप्टर के अंदर, जो सबसे मेन चीज़ उसी के बारे में हम लोग बातें करेंगे, वो है आपकी वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर। सही है। आपके पास वैसे तो अगर बात करें तो कंपैरिजन के लिए से बता रहा हूँ, ऑल सिलेबस का ऐसा नहीं है। आपके पास एक है हार्वर्ड आर्किटेक्चर होता है और एक वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर होता है। सही है। वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर आप लोगों के सिलेबस का हिस्सा है, तो हम उसको डिस्कस करेंगे। सही, चैप्टर ए एस से कनेक्टेड है, ये ए एस का ही चैप्टर है बाय द वे। कनेक्टेड क्या मतलब? सही। चलो वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर के बारे में बात करते हैं। वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर जो मेन उसकी फंक्शनैलिटी है ना, उसके पास वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर में आपके पास तीन पर्टिकुलर चीज़ें होती हैं। बिल्कुल जैनब, गुड हो गया जी। <laughs> Central Processing Unit, your memory and your input output devices, इन तीन चीज़ों को बेसिकली हम लोग कहते हैं वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर। लेकिन बेसिक इसके पास, बेसिक इसका फंडामेंटल्स क्या है, हार्वर्ड और वॉन न्यूमन में फ़र्क क्या होता है, वॉन न्यूमन बेसिकली क्या लॉजिक प्रेजेंट कर रहा था। मेन चीज़ ये है, आपके पास हमेशा जो भी आपके पास वैल्यूज़ होती हैं वो दो तरीके की होती हैं। एक होता है आपके पास डेटा, फॉर एग्जांपल कोई भी वेरिएबल है a is equal to ten, तो ये एक डेटा है आपके पास। और एक होता है आपके पास प्रोग्राम। सही है।
दो चीज़ें हमारे पास, एक डेटा और एक प्रोग्राम। अब वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर क्या कहता है? वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर कहता है कि भाई डेटा और प्रोग्राम दोनों एक पर्टिकुलर मेमोरी के अंदर स्टोर होंगे, मेन मेमोरी में स्टोर होंगे। लेकिन हार्वर्ड आर्किटेक्चर जो वो ऐसा नहीं कहता था, कहता था कि भाई डाटा अलग होना चाहिए, एक अलग मेमोरी में होना चाहिए, प्रोग्राम जो है वो अलग मेमोरी में होना चाहिए। लेकिन वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर का बेसिक फंडामेंटल्स क्या है कि भाई आप लोगों के जो वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर है वो सिंगल बेस्ड मेमोरी होती है, उसकी सिंगल शेयर्ड मेमोरी होती है आपके डेटा की और प्रोग्राम की। मतलब डेटा और प्रोग्राम जो होते हैं, प्रोग्राम मतलब कोई भी इंस्ट्रक्शन होगी, जैसे ऐड की इंस्ट्रक्शन हो ले लो, जैसे असेंबली लैंग्वेजेस के अंदर इंस्ट्रक्शंस हैं तो उन्हें प्रोग्राम कहते हैं, और जिन पर्टिकुलर डेटा पे हम लोग उन इंस्ट्रक्शंस को अप्लाई कर रहे होते हैं उनको हम लोग बेसिकली डाटा कहते हैं। सही, दोनों जो है वो एक ही मेमोरी को शेयर करते हैं। जो भी आर्किटेक्चर एक पर्टिकुलर मेमोरी को शेयर करता है उसे हम कहते हैं वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर। इसके तीन मेन पार्ट्स हैं, which is central processing unit, second is your memory, third is your input output. फिर Central Processing Unit के अंदर हमारे पास कंट्रोल यूनिट आ जाता है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट आ जाता है, and then, and we have registers. सही, इन सबको इंडिविजुअली भी डिस्कस करना है, लेकिन अभी बेसिक हम वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर के बारे में बात करें तो वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर क्या है? सिंगल शेयर्ड मेमोरी इस्तेमाल करता है प्रोग्राम और डेटा के लिए। सही, अब इन चीज़ों को ज़रा लिख लेते हैं ताकि रिवाइज करने में आसानी हो आप लोगों को। The von Neumann architecture consists of single shared memory for program and data. Diagram बनानी नहीं, छोड़ दो, नोट्स देख लेना अगर हो। वैसे इसकी डायग्राम जो वो मैं करवा दूंगा, इसका एक अलग क्वेश्चन आता है, जो मैं डायग्राम कहूँ वो बनाना, ये वाली मत बनाओ अभी फिलहाल। एक डायग्राम आती है आप लोगों के Past Papers में जो कि, अ, जिसमें आपको लेबल करना होता है, तो हम उसको कर लेंगे, तो इसको बनाने की जरूरत नहीं है। ये सिर्फ मुझे बेसिक तुम लोगों को नॉलेज देने के लिए यहाँ पे किया है मैंने। सही है। The von Neumann architecture consists of single shared memory for program and data. सही। अब हम लोगों ने करना क्या है इस चैप्टर के अंदर, हमें इस चैप्टर के अंदर इंडिविजुअली कंट्रोल यूनिट को डिस्कस करना है, इंडिविजुअली अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट को डिस्कस करना है, इंडिविजुअली रजिस्टर्स को डिस्कस करना है, मेमोरी को डिस्कस करना है। मेमोरी को डिस्कस करने के बाद we are suppose to discuss each and every single register, हर एक एक रजिस्टर को डिस्कस करना है, फेच एग्जीक्यूट साइकिल को डिस्कस करना है, उसकी जो अब आपका डेटा जो ट्रांसफर हो रहा होता है ना मेमोरी और रजिस्टर्स के आपस में, तो क्या पर्टिकुलर मोड्स होते हैं, क्या पर्टिकुलर बसेस हैं, क्या किस तरीके से आपका डाटा ट्रांसफर हो रहा होता है, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। आपकी जो बसेस हैं वो किस पर्टिकुलर पोर्ट्स में कनेक्ट हो रही होती हैं, USB port, HDMI port, VGA port, तो उन सबको डिस्कस करना है। तो ये चैप्टर जो है इन सब चीज़ों के मेन जो कॉन्सेप्ट है वो वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर का है और उसी के इर्द गिर्द इवॉल्व कर रहा है आपका, अ, सीपीयू का चैप्टर। सही।
तो उसको स्टार्ट करते हैं। वॉन न्यूमैन आर्किटेक्चर की बिल्कुल बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले ली। अब हम बात करते हैं कंट्रोल यूनिट पे। सही है, अब ये कंट्रोल यूनिट क्या चीज़ है? बहुत आसान काम है, कंट्रोल यूनिट को लिंक करो। किस चीज़ से लिंक करना है? आपका वॉन न्यूमैन आर्किटेक्चर जो है वो बेसिकली कंसिडर होता है एज योर ह्यूमन बॉडी। सही है, जैसे आपकी ह्यूमन बॉडी वैसी आपके एक पर्टिकुलर आर्किटेक्चर है किसी भी कंप्यूटर को। हम लोग कोई भी जब डिवाइस बनाते हैं तो हम लोग उसको मेन अपना जो फंक्शंस हैं, functionality of a human being है, उसको आप कंपेयर करके चीज़ों को बना रहे होते हैं। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी है, उसका भी मेन कॉन्सेप्ट यही है कि हम लोग वही सेम चीज़ करें जो हम लोग का दिमाग कर रहा होता है। सही है, तो कंट्रोल यूनिट बेसिकली क्या है? आप लोगों का ब्रेन। सही है, आप लोग के जितने भी मसल्स, बोन्स, जो भी चीज़ें आप लोग उनको फंक्शनल बनाने के लिए आपका ब्रेन उसमें मेन रोल अदा करता है। बिल्कुल सेम सिनेरियो में हमारे पास कंट्रोल यूनिट है, तो जितने भी हार्डवेयर्स हैं, जितने भी इनपुट्स हैं, जितने भी बसेस हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो सब चीज़ों के सिग्नल्स जो होते हैं वो सेंड किए जाते हैं by the control unit. Direct, direct मतलब कंट्रोल करना है, and coordinates other parts of computer system. जितने भी पार्ट्स हैं कंप्यूटर सिस्टम के उन सबको कोऑर्डिनेट करता है, उनको एक तरीके से मैनेज करता है। सर वॉन न्यूमैन की कुछ अजम्पशन भी आती है, क्या मतलब अजम्पशंस? मतलब controls operations of computer systems, जितने भी कंप्यूटर सिस्टम्स हैं उन सबके ऑपरेशंस को कंट्रोल करेगा। फेचेस कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस, नहीं नहीं अभी तक तो नहीं आया सभी सवाल भाई। चलो, directs and coordinates other parts of computer system, controls operation of computer system. अच्छा, ये तीन जो चीज़ें हैं ना, फेच एग्जीक्यूट साइकिल, ये और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जब हम फेच एग्जीक्यूट साइकिल को स्टडी करेंगे डिटेल में। एक पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन को फेच करता है, फेच करने के बाद उसको डिकोड करता है, डिकोड करने के बाद उसको एग्जीक्यूट करता है। तो ये तीन तो मेन स्टेप्स हैं उसके, बाकी फिर हम लोग दो लिखेंगे उसके, जो डायरेक्ट और कोऑर्डिनेट करने की बात होगी और जो ऑपरेशंस को कंट्रोल करने की बात होगी। तो इसमें से मैक्सिमम आपका थ्री मार्क्स का, थ्री टू फोर मार्क का क्वेश्चन आएगा मैक्सिमम। वैसे इसके जो अभी तक आया हुआ है वो थ्री मार्क्स का है और टू टू थ्री मार्क्स का सवाल आता है। सही, लेकिन हमेशा याद रखो कभी भी रिस्क मत लिया करो कि अगर दो मार्क के तो आप इसमें से दो लिख कर आओगे, ऐसा नहीं होता, आप लिख के सारे ही आओगे, कोई ऐसा मसला नहीं। कुछ, कुछ ना कुछ तो उसमें एट दी एंड आपके पास सेफ साइड होगी ना कि भाई इनमें से दो तो करेक्ट हो ही जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं। सही है, तो इसमें जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है आप लोगों के पास तो फिर क्या मसला है। Directs and coordinates other parts of computer system, controls operations of computer system, fetches computer instructions, decoding each instruction, execute these instructions. Instructions को फेच करेगा, उनको डिकोड करेगा ताकि वो आपकी कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल फॉर्म बन जाए, फिर उनको एग्जीक्यूट किया जाएगा। तो ये बेसिक काम है कंट्रोल यूनिट का। अब आपसे इसके सवाल करते हैं कि भाई कंट्रोल यूनिट को एक्सप्लेन करो। सही है, लिखना है तो लिख लो जल्दी से ताकि हम आगे बढ़ें।
जिस जिसका हो जाए मुझे चैट पे जवाब दे दो। हो गया, बेहतरीन। अच्छा, अब हम लोगों ने कंट्रोल यूनिट देख लिया। कंट्रोल यूनिट के बाद we have arithmetic logic unit. सही है। अब अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट के अंदर हमारे पास दो चीज़ें आ रही हैं इसके नाम के अंदर। दो चीज़ें कौन कौन सी हैं, ज़रा नाम पे फोकस करते हैं हम, फिर इन पे वापस इनके पॉइंट्स पे बात करेंगे। हमारे पास दो ची-, दो चीज़ें, दो चीज़ें कौन कौन सी? We have arithmetic, we have arithmetic and we have logic, logic unit. अच्छा, इन दोनों चीज़ों पे फोकस करते हैं। अरिथमेटिक क्या होता है? अरिथमेटिक बेसिक आपकी एडिशन, सब्ट्रैक्शन और वो सभी चीज़ें जो होती हैं आप लोगों की, वो अरिथमेटिक के अंदर आती हैं। अच्छा, एट the end आप लोग ए टू में जाके इसका कॉन्सेप्ट को पढ़ोगे कि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट्स के अंदर, इसके अंदर कुछ अपने यहाँ पे ना इस पर्टिकुलर एरिया में ये आपकी Central Processing Unit मतलब एक चिप है, सही है। अब इस चिप्स के अंदर आपके पास ए एल यू है। ये मैं बहुत आगे का कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ आप लोगों को, अभी फिलहाल नहीं ज़रूरत, ए टू में ज़रूरत होगी। ए टू में भी बस सिर्फ, आ, वर्किंग आती है इसकी, लेकिन एज सच इतना भी कॉन्सेप्ट नहीं है उसमें भी। अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट के अंदर आपके पास कुछ सर्किट्स होते हैं। सर्किट्स कौन से? आप लोगों ने लॉजिक सर्किट्स पढ़े होंगे। ए टू में जाके हम इनको और पढ़ते हैं। एडर्स के नाम से we have सबट्रैक्टर्स भी होते हैं हमारे पास, और भी सर्किट्स होते हैं जो कि आपकी अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट को परफॉर्म्स करवाते हैं। मतलब बाइनरी एडिशन करनी है, एडिशन करनी है तो इसका एक अलग, बिल्कुल लॉजिक गेट्स में चैप्टर में ए टू में एड्रेस का जो कॉन्सेप्ट है वो खत्म हो चुका है, पढ़ा चुका हूँ मैं, तो इसको देख लेना वहाँ पे। तो ए टू के चैप्टर है एड्रेस के नाम से, जो लॉजिक सर्किट्स होते हैं बेसिकली, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, अ, जो सर्किट्स हैं वो बेसिकली ए एल यू के अंदर इस्तेमाल होते हैं, सही है। अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट दो चीज़ों पे बेस कर रहा है, उसके नाम पे फोकस करो और हमेशा पूरे पॉइंट्स लेकर आने। Arithmetic basic, arithmetic loss, plus minus subtract division, ये सारी चीज़ें। लॉजिक मतलब जितने भी लॉजिकल ऑपरेशंस हैं, लॉजिकल ऑपरेशंस कौन कौन से होते हैं? We have और, we have and, we have XOR, we have add. तो ये सब चीज़ें क्या हैं? ये लॉजिकल ऑपरेशंस कहलाते हैं। तो आपके arithmetic logic unit A L U के अंदर दो काम हो रहे होते हैं। एक है आपका अरिथमेटिक ऑपरेशंस, जितने भी आप लोगों के मैथ्स से रिलेटेड ऑपरेशंस हैं, and then we have logical operations. तो ये दो पॉइंट्स अपने दिमाग में रखना, भूल जाओ तो नाम से याद कर लेना, सही है। A unit which performs arithmetic operations and bit shifting operations. ये चैप्टर कौन सा है? ये मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम का अगर नहीं पता तुम लोगों को तो वहां पे जाके मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम की क्लास ले लो, ऑलरेडी प्लेलिस्ट अपलोड हो चुकी है, सही है। A unit which performs arithmetic operations, जिसमें आपका प्लस माइनस सब्ट्रैक्ट डिवीजन, यहाँ पे मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ अगर याद करना हो, सही है। अच्छा, डिवीजन और एडिशन बेसिकली क्या चीज़ होती है? एडिशन क्या चीज, मल्टीप्लिकेशन क्या चीज़ होती है? एनीवन?
जल्दी जल्दी चैट पे जवाब। मल्टीप्लिकेशन बेसिकली रिपीटेड एडिशन होती है। तो by using the concept of adders, adders क्या है? ऐसे सर्किट्स होते हैं जो कि बिट्स को ऐड करते हैं, नंबर्स को ऐड करते हैं। सही है। अभी फिलहाल आप लोग उसका नंबर से समझ लो, एट दी एंड ये बेसिकली बिट्स को ऐड, बिट्स की एडिशन हो रही होती है। तो हम नंबर्स को ऐड करते हैं एडर्स आपके। और मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट कहाँ से आएगा एडर्स के अंदर? तो मल्टीप्लिकेशन बेसिकली होती क्या है? रिपीटेड एडिशंस। सही है। जैसे टू मल्टीप्लाई बाय टू, तो हम इसमें करेंगे क्या कि उनको टू की वैल्यूज को ऐड करते जाएंगे, टू टाइम्स ऐड करना होगा। सही है। तो बिल्कुल सेम सिनेरियो मल्टीप्लिकेशन का हम इस्तेमाल एडिशन को ही कर रहे होते हैं। इसको अभी फिलहाल हटा देते हैं। Bit shifting operations, left shift, right shift, दोनों चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम में। वो सब किसका काम है? ए एल यू का काम है। लॉजिक ऑपरेशंस एंड और जोर, आपको नाम से इसकी हिंट मिल जानी चाहिए। Design to perform integer calculation which is basically your plus minus multiply and divide. जल्दी से देख लो इसको, नोट डाउन करो अपने पास, जल्दी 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 जल्दी। हो गया, बेहतरीन। अच्छा, मुझे ज़रा दो पर्टिकुलर टर्म्स के ऊपर बात करनी है आप लोगों की। अभी फ़िलहाल तो ऐसा ज़रूरत नहीं है, असेंबली लैंग्वेज में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं नोट्स के तौर पे यहाँ पर डाल दूँ आप लोगों के। ऑपरेंट और ऑपकोड, सही, असेंबली लैंग्वेज में ऑल्दो इनको डिटेल में पढ़ चुके हैं हम लोग, लेकिन फिर भी ऑपरेंट एंड ऑपकोड। ऑपरेंट क्या होता है? Part of the computer instruction which specifies what data is to be processed. सही है। ऑपरेंट बेसिकली डाटा के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, या तो एड्रेस ऑफ अ डाटा या तो डाटा इटसेल्फ। सही है। ऑपकोड क्या होता है? इंस्ट्रक्शन जो हमें उस पर्टिकुलर डेटा पे परफॉर्म करनी होती है। सही है। ऑपरेंट क्या चीज़ है? ये असल में मैं इसलिए ब- बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को अक्यूमुलेटर का जो कॉन्सेप्ट है, अक्यूमुलेटर जो है वो भी एक रजिस्टर है, आई एक्स जो है वो भी एक रजिस्टर है, वो हम अभी डिस्कस करेंगे सारी चीज़ें। तो ऑपरेंट्स और ऑपकोड्स क्या क्या चीज़ें हैं वो यहाँ पे नोट से एक दफ़ा देख लेना इसको। ऑल अभी फिलहाल ऐसा कोई आप लोगों को जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी। सही है। अच्छा, अभी हम लोगों ने दो चीज़ें डिटेल में डिस्कस कर ली हैं। We have discussed control unit, we have already discussed arithmetic logic unit. The third thing that we should discuss is registers. अब हम लोगों ने डिस्कस करना है रजिस्टर्स। सही है। रजिस्टर्स के पहले इंडिविजुअल समझते हैं, फिर हम लोग टाइप्स ऑफ रजिस्टर्स के बारे में बात करेंगे। सही है। तो रजिस्टर्स को सिर्फ इंडिविजुअली देखते हैं।
Here you go. Registers are basically small piece of memory, part of the processor, temporary storage of data which is about, about to or has been processed. अच्छा, अब इस चीज़ को देखो, इसके ऊपर थोड़ी सी मैं बात करता हूँ डिटेल में, ऑल्दो इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती लेकिन फिर भी नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है, सही है। अच्छा देखो, आपकी जो मेन मेमोरी है उसकी speed compare to Central Processing Unit CPU से, आपकी जो सीपीयू चिप है कंपेयर करो तो आपकी मेमोरी की स्पीड बहुत कम होती है, सही है। तो इसमें एक तरीके से दोनों सेम काम नहीं कर रहे होते, एक ही स्पीड पे काम नहीं कर रहे होते, सिंक्रोनाइज काम नहीं हो रहे होते। तो एक पर्टिकुलर एक, एक चीज़ ने काम जल्दी कर लिया तो अब दूसरी मेमोरी के ऊपर प्रेशर बिल्डअप स्टार्ट हो जाएगा। तो हम लोग का जो काम है वो सिंक्रोनाइज नहीं हो रहा होता है। क्यों नहीं हो रहा होता है? क्योंकि आपका सीपीयू की स्पीड, कंट्रोल यूनिट की स्पीड आपकी बहुत ज़्यादा है, मेमोरी की स्पीड आपकी एज कंपैरेटिवली कम है, सही है। तो अब हम करते क्या हैं, अब हम लोग इस्तेमाल करते हैं रजिस्टर्स। रजिस्टर्स बेसिकली क्या होते हैं, registers small piece of memory होती है, फास्ट मेमोरी होती है। इस चीज़ को समझना, स्मॉल पीस ऑफ मेमोरी सिर्फ वन बिट हो सकती है, फोर बिट्स हो सकती हैं, सिक्सटीन बिट हो सकती हैं। तो मैक्सिमम सिक्सटीन बिट, एट बिट ऐसे ऐसे मेमोरीज होती हैं, स्मॉल मेमोरीज होती हैं लेकिन बहुत फास्ट होती हैं, सही है, ताकि सीपीयू की जो स्पीड, स्पीड है उससे मैच कर सकें, सही है। तो रजिस्टर्स बेसिकली स्मॉल मेमोरीज होती हैं जो कि हम लोग जो भी डाटा हमें परफॉर्म करवाना होता है, जो भी इंस्ट्रक्शन हमें परफॉर्म करवानी होती है, सिर्फ हम उस चीज़ को उठाते हैं, रजिस्टर्स में डालते हैं और फिर रजिस्टर्स से आपका जो सीपीयू है वो डाटा जो लेगा वो रजिस्टर से ले रहा होता है। आपका डाटा जो कि मेमोरी में मौजूद है, आपका जो डाटा मेमोरी या प्रोग्राम, आपका मेमोरी, आपका जो भी डाटा या प्रोग्राम मेमोरी में मौजूद है वो बेसिकली रजिस्टर्स में जाता है, फिर रजिस्टर से आपका सीपीयू के पास जाता है, सही है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है रजिस्टर्स का कि आपका रजिस्टर्स इस्तेमाल क्यों करते हैं। अच्छा, अब रजिस्टर्स होते क्या है, मेमोरी को कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं। मेमोरी क्रिएट होती है by using the concept of logic gates. Logic gates के जो कॉन्सेप्ट है जो कि ए टू में फिर आप लोग पढ़ोगे, एक सर्किट है, एक टाइप ऑफ सर्किट है which is known as flip flop, F L I P, flip flop, सही है। अगर इंटरेस्ट हो तो पढ़ लेना एडिशनल जाके, अगर टाइम हो तो। लेकिन आपके जो फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं वो बेसिकली एक पर्टिकुलर बिट को स्टोर करते हैं, एक टाइप ऑफ सर्किट है जो कि एक बिट को स्टोर करता है, वन या जीरो को स्टोर करेगा। तो रजिस्टर्स के अंदर क्या होता है, आप लोगों की सीक्वेंस ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स आप लोग इस्तेमाल करते हो by, uh, to create a particular register, सही है। तो ये सब लॉजिक गेट्स का कॉन्सेप्ट है, ये सब और डिटेल में आप लोग ए टू के अंदर पढ़ोगे कि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट के अंदर जो एडर्स इस्तेमाल होते हैं उसकी क्या वर्किंग होती है, उसकी डायग्राम्स कैसी होती हैं, उसका सर्किट कैसे बनता है, रजिस्टर्स के अंदर जो फ्लिप फ्लॉप है तो उसके आपके पास ट्रेस टेबल कैसे बनेगी, सब चीज़ें जो होंगी वो आपकी ए टू का कॉन्सेप्ट है। अभी फिलहाल क्या है, रजिस्टर्स के बारे में पता होना चाहिए भाई, स्मॉल पीस ऑफ मेमोरी होती है, प्रोसेसर का हिस्सा है, टेम्परेरी स्टोरेज है, इतने सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए अभी फिलहाल के लिए। जल्दी से लिख लो, small piece of memory, part of the processor.
Temporary storage of data which is about to about to or has been processed. उफ, मेरे खुदा, जल्दी जल्दी लिखो भाई। हो गया सबका यहाँ तक? अच्छा, अब हमारे पास रजिस्टर्स जो होते हैं वो दो तरीके के हैं, दो टाइप्स हैं हमारे पास। एक है हमारा जनरल पर्पस रजिस्टर और दूसरा है हमारा स्पेशल पर्पस रजिस्टर। सही है। अब वो आपसे अभी तक सवाल किया नहीं उसने, लेकिन उम्मीद है मुझे कि ये सवाल आ सकता है आप लोगों के पास, अभी तक नहीं हुआ है। What is the difference between general purpose and special purpose register? General purpose और स्पेशल पर्पस रजिस्टर में क्या फ़र्क होता है उसको देखते हैं, और इनकी जो टाइप्स हैं इनके हम अलग से पढ़ेंगे उनको, लेकिन अभी फ़िलहाल सिर्फ एक इन जनरल बात कर रहे हैं कि जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस रजिस्टर में फ़र्क क्या होता है। जनरल पर्पस रजिस्टर जो है वो आपका टेम्प्रेरी डाटा स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होगा। General purpose register holds the temporary data while performing different operations. सही है, जैसे आपका अक्यूमुलेटर हो गया। अक्यूमुलेटर पढ़ा हुआ है आप लोगों ने, किस किधर पढ़ा है? असेंबली लैंग्वेज के अंदर पढ़ा होगा। Accumulator is basically a register, एक टेम्प्रेरी मेमोरी होती है। जब भी आपका डाटा प्रोसेस हो रहा होता है, जैसे सपोज करो ऐड किया आपने, सब्ट्रैक्ट किया, इंक्रीमेंट किया, डिक्रीमेंट किया, वो सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों की टेम्परेरीली आपका एक पर्टिकुलर अक्यूमुलेटर में स्टोर हो रही होती हैं। फिर हमें अगर उसका परमानेंटली एक पर्टिकुलर एड्रेस पर स्टोर करवाना होता है तो हम उसका एक अलग इंस्ट्रक्शन इस्तेमाल करते हैं, which is S T O करके इंस्ट्रक्शंस है। वो आपको ऑलरेडी कॉन्सेप्ट असेंबली लैंग्वेज से क्लियर होगा ये। सही है। तो अक्यूमुलेटर क्या है? आपका जनरल पर्पस रजिस्टर है। स्पेशल पर्पस रजिस्टर्स क्या होते हैं? वो आपके सिर्फ और सिर्फ स्टेटस को स्टोर करते हैं। सही है, डाटा प्रोसेस डाटा को स्टोर नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ स्टेटस ऑफ अ प्रोग्राम को स्टोर कर रहे होते हैं। सही है। तो हमारे पास दो पर्टिकुलर टाइप ऑफ रजिस्टर्स हैं, we have general purpose, special purpose. अच्छा, अगर ये यही सेम सवाल अगर आपका तीन मार्क चार मार्क का आ जाता है तो फिर एक चीज़ दिमाग में रखो कि अभी तो यहाँ पे मैंने दो पॉइंट्स लिखे हैं। एक चीज़ दिमाग में रखनी ये है कि जब आप लोग मार्क्स स्कीम को स्टडी करते हो ना, या किसी भी पर्टिकुलर पेपर्स को स्टडी करोगे, तो तुम्हें इन डेप्थ ये सब चीज़ें पता चलती हैं कि भाई आपकी जो ग्रेडिंग होती है वो कैसे होती है। सपोज करो कि अगर मेरे एग्जाम में ये सवाल आ जाता है कि भाई जनरल पर्पस रजिस्टर और स्पेशल पर्पस रजिस्टर, और मैंने भाई यूट्यूब से पढ़ा था कि भाई Papersdock से कि मैं सिर्फ दो पॉइंट्स मुझे याद है कि भाई holds the temporary data while performing different operations and special purpose registers holds the status of a program. ये दो पॉइंट्स लेकर आऊंगा, मुझे सिर्फ और सिर्फ दो मार्क्स मिलेंगे। सपोज करते हैं कि ये चार मार्क का सवाल आ गया है, तो अब इस सिनेरियो में अपना दिमाग इस्तेमाल करो। मार्क्स स्कीम को स्टडी किया जाता है कि भाई अगर ग्रेडिंग होती है तो कैसे होती है। थियोरेटिकल पेपर्स जो होते हैं उसमें आपकी एग्जाम्पल्स के मार्क्स होते हैं। सही है। मार्क्स स्कीम को स्टडी करो, एक, एक तरीके से हम लोग एक इंटेलिजेंट गेस ले रहे हैं कि भाई अच्छा चलो ये दो, इसलिए इसकी मार्क्स स्कीम अभी तक नहीं है आप लोगों के पास, राइट। तो अब इसमें अगर ऐसा सवाल आ जाता है कि अगर आपको वो चार मार्क का सवाल देता है, तीन मार्क का सवाल देता है, तो हमेशा एग्जाम्पल्स लिख कर आनी है।
सही है, एग्जाम्पल्स के मार्क्स होते हैं। हमें इसमें बच्चों वाली चीज़ों में मार्क्स ज़ाया नहीं करने अपने। कि general purpose register holds the temporary data while performing different operations. For example the types of general purpose registers are या इज ए सी सी अक्यूमुलेटर। सही है, और भी बहुत सारे होते हैं लेकिन आप लोगों को उसकी नॉलेज नहीं होती है, आप लोग उसको लिंक नहीं कर पाओगे। ए एक्स और अलग अलग ए वाई रजिस्टर्स होते हैं जो कि आप लोगों को सिलेबस में ज़रूरत नहीं है। मेन जो है ए सी सी जो है अक्यूमुलेटर जो है, जो असेंबली लैंग्वेज में इस्तेमाल होता है, वो आप लोगों की जनरल पर्पस रजिस्टर कहलाता है। तो आपने उसको एज अ एग्जाम्पल लिखना है। सही है। स्पेशल पर्पस रजिस्टर्स की क्या एग्जांपल्स हैं अभी मैं सब डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ। स्पेशल पर्पस रजिस्टर्स बहुत सारे हैं तो हम और आपके सिलेबस का हिस्सा भी है, तो हम इंडिविजुअली इनको डिस्कस करेंगे। और जितने भी स्पेशल पर्पस रजिस्टर्स हैं अभी डिस्कस कर लेते हैं उनको, लेकिन उनकी एग्जाम्पल जो है वो आपने इस क्वेश्चन के अंदर लिखनी होगी अगर ये सवाल आपका तीन से चार मार्क का है, जिसे नहीं भी आता फिर भी लिखना। सही है, आगे बढ़ते हैं। अब ज़रा स्पेशल पर्पस रजिस्टर के बारे में बात करते हैं। इसको मैं ज़रा डिफरेंट तरीके से थोड़ा सा पढ़ाऊंगा तुम लोगों को। स्पेशल पर्पस रजिस्टर, सही है। अब आप लोग इसको समझने के लिए हम एक पर्टिकुलर प्रोसेस को, एक पर्टिकुलर प्रोसेस को करेंगे। सही है। हमारे पास एक मेमोरी है और उनके ऊपर वैल्यू स्टोर हुई है, ताकि चीज़ों को सिर्फ और सिर्फ मैं इसकी डेफिनेशन लिखवा देता हूँ, याद कर लो, एक ही चीज़ होती है, लेकिन इसको रिलेट करना ज़रूरी है ताकि याद हो जाए आप लोगों को। हमारे पास मेमोरी एड्रेस मौजूद है 400, 401, 402, 403, 404, एक second, let me change this. ये हम लोग के पास एड्रेसेस मौजूद हैं। सही है। अब ये एड्रेस मौजूद है और उनके पास हम लोगों के पास आ, उनके साथ एक पर्टिकुलर डाटा स्टोर हुआ है 42, उन, उन एड्रेस पर डाटा स्टोर हुआ है 42, 40, 54, 55 एंड we have add. ये जो प्रोग्राम है और आपके पास मेमोरी के अंदर दो चीज़ें स्टोर हुई होती हैं, एक डाटा और एक ये डाटा है और ये प्रोग्राम है आपका। सही है। हमारे पास दो चीज़ें स्टोर हुई हैं। अब हम इंडिविजुअली हर एक रजिस्टर पे बात करते हैं। चलो, मेन जो रजिस्टर्स हैं आप लोगों के वो चार रजिस्टर्स हैं। We have M A R, we have M D R, we have C I R, we have P C. अच्छा, एग्जामिनर आपको ये कहता है कि आपको ये सब याद होनी चाहिए कि एम ए आर का क्या पर्पस है, एम डी आर का क्या पर्पस है। You are suppose to explain it. सही है, आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है कि मेमोरी एड्रेस रजिस्टर का काम क्या है, मेमोरी डेटा रजिस्टर का काम क्या है, सी I R मतलब करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर का काम क्या है, प्रोग्राम काउंटर मतलब पी सी का काम क्या है। तो ये सब चीज़ें आप लोग को पता होनी चाहिए। कैसे पता होंगी, कैसे याद होंगी? बाय रिलेटिंग स्टफ। जब रिलेट कर लेंगे तो फिर आपको इजीली याद हो जाएगा। सही। अब ज़रा इसको देखते हैं। सबसे पहला काम क्या है? Memory address register. Memory address register क्या स्टोर करता है? It basically, गौर से सुनना, memory address register M A R की बात कर रहा हूँ, stores memory address where data is to be read from. Suppose करो एक पर्टिकुलर मुझे इंस्ट्रक्शन अप्लाई करनी है ऐड की, सही है, मुझे ऐड करना है, मेरे पास जो अक्यूमुलेटर में वैल्यू है उसके अंदर मुझे एक चीज़ को ऐड करना है। किस चीज़ को ऐड करना है देखते हैं। मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में एड्रेस स्टोर होगा। किस चीज़ का एड्रेस स्टोर होगा? जो डाटा मुझे चाहिए, जिस डाटा पे मुझे काम करवाना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, मुझे 40 को ऐड करवाना है अपने अक्यूमुलेटर में, सही है। असेंबली लैंग्वेज की बात कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत चीज़ों को रिलेट करते रहना। 40 को मुझे अपने अक्यूमुलेटर में ऐड करना है, तो मेरे मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में क्या स्टोर हुआ होगा? चैट पे जल्दी से जवाब दो, चैट पे जवाब जल्दी। मुझे 40 को अक्यूमुलेटर में ऐड करवाना है तो एम ए आर के अंदर क्या स्टोर हुआ हुआ होगा? मेमोरी एड्रेस रजिस्टर। बेहतरीन जवाब आ गया, which is 401। Address where data is to be read from. गौर से सुनो, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर के अंदर क्या है? Address where data is to be read from. For example मुझे 40 को ऐड करवाना था, कहाँ ऐड करवाना था? अक्यूमुलेटर में। तो मेरे पास 401 कहाँ मौजूद होना चाहिए? मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में। अब सीपीयू जो है वो इन रजिस्टर्स की वैल्यूज को देख के अब जो भी डाटा है उसको प्रोसेस करेगा। मेमोरी एड्रेस रजिस्टर पे 401 स्टोर हुआ हुआ था। हाँ हाँ, डेफिनेशन सब लिखवाऊंगा, टेंशन मतलब अभी सिर्फ चीज़ों को रिलेट करो यहाँ पे, सही है। तो 401 मेरा मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में स्टोर हुआ हुआ है, सही है। अब इसके बाद आगे बात करते हैं मेमोरी डेटा रजिस्टर, इसकी बात करते हैं एमडीआर। अब सपोज करो मेरा सीपीयू आया, सीपीयू आया एमएआर के पास, एमएआर के पास आने के बाद उसने देखा एड्रेस 401, मतलब मुझे डाटा उठाना है कहाँ से? 401 से। मेमोरी डाटा रजिस्टर क्या होता है? Memory data register is basically a register which stores data that has been read from memory. फिर से सुनो, MDR, memory data register, stores data that has just been read from memory. अब मैं by using the concept of LDD addressing जितनी भी हैं आप लोगों की, आपने डाटा को सीपीयू ने रीड कर लिया, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर से जाके एड्रेस उठाया और उसको रीड कर लिया। अब जो भी डाटा रीड किया है, अब मुझे बताओ चैट पे कि एमडीआर में क्या स्टोर हुआ होगा। MDR stores the data that has just been read from memory. बेहतरीन जवाब आ गया कि आपका 40 स्टोर हुआ होगा। तो एमडीआर के अंदर क्या चीज़ है हमारे पास? हमारे पास 40 स्टोर हुई भी है, data which has just been read from memory. चलो अब करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर की बात करते हैं। अब मुझे ये बताओ, is sir M A R L D M जैसा? बिल्कुल कह लो, कह लो एम एल डी एम जैसा नहीं है, सही है। एल डी एम जो है, एल डी डी जो है, ये सब इंस्ट्रक्शंस हैं, इस चीज़ को दिमाग में रखो, ये सब इंस्ट्रक्शंस हैं। एम ए आर का जो एड्रेस है उसको हम इस्तेमाल करेंगे, सही है। Current instruction register, current instruction register, फिर से सुनो, करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, नाम पे फोकस करो। It stores the instructions that is currently being executed. मुझे कौन सी इंस्ट्रक्शन करवानी है भाई?
जल्दी बताओ। मुझे ऐड करवाना है which is present in four zero one, four zero four sorry, सही है। तो मुझे करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में क्या आएगी, मेरे पास इंस्ट्रक्शन आएगी जिसको एग्जीक्यूट करवाना है, which is add, मुझे ऐड करवाना था, सही है। रुक जाओ, देखो फिर से, करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर पहले फोकस करो इसकी डेफिनेशन पे। Stores the instruction, current instruction register क्या करता है, it stores the instructions that is currently being executed. जो जो भी करंट आपकी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही है वो आपकी सी I R में मौजूद होगी। आपका डेटा सबसे पहले सीपीयू आएगा एम ए आर के पास, एम ए आर के पास आने के बाद हम लोग जो डेटा है उसको देखेंगे 401, हमने एड्रेस पे गए, एड्रेस पे जाके हमने डेटा उठा के एम डी आर के अंदर लोड कर दिया, एम डी आर के अंदर लोड हो चुका है मेरे पास टेम्परेरीली, सही है। अब इस पर्टिकुलर डाटा पे इंस्ट्रक्शन क्या अप्लाई करनी है उसको देखने जाएगा वो सी I R के पास। सी I R के पास इंस्ट्रक्शन स्टोर हुई होगी जो भी मुझे एग्जीक्यूट करवानी है, सही है। अब क्लियर है, चलो बेहतरीन। अब है हमारे पास प्रोग्राम काउंटर। प्रोग्राम काउंटर क्या करता है, it basically stores the address of next instruction to be fetched. इस चीज को सुनो, stores the address of next instruction to be fetched. अब सपोज करो मुझे कोई और इंस्ट्रक्शन इसके अंदर ऐड करवानी है, कोई भी नई इंस्ट्रक्शन है मेरे पास, फिर से सुनो, stores the address of next instructions to be fetched. अब जो भी नई इंस्ट्रक्शंस मुझे फेच करनी है वो हमारा कहाँ पे स्टोर हुआ होगा, प्रोग्राम काउंटर। फॉर एग्जांपल मुझे इसको चेंज कर देते हैं, I N C कर देते हैं, इंक्रीमेंट कर देते हैं उसको। तो अब मुझे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो फेच करनी है वो है मेरी 403 पे स्टोर हुई हुई है, तो मुझे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन मैंने यहाँ पे लिख दिया 403। बेसिकली आपकी यहाँ पे एड्रेस आएगा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का। समझ आई? और भी रजिस्टर्स हैं, उन सब पे बात करेंगे। अभी मेन जो है, मेन चार जो रजिस्टर्स हैं वो ये हैं। ये सीपीयू आइडेंटिफाई करेगा ना, जो भी काम करवाना होगा, जो भी कोड है उसके मुताबिक चीज़ें हो रही होंगी ना, ये सब आप कोड लिख कर दोगे ना उसको। ज़रूरी नहीं है ज़ैनब, हम सीक्वेंस में नहीं चलते मेमोरी एड्रेस के। अब सपोज करो तुमने इंस्ट्रक्शन ही कुछ ऐसी लिखी हुई थी कि असेंबली लैंग्वेज को दिमाग में रखो अपने, इस चीज़ के कॉन्सेप्ट के लिए असेंबली लैंग्वेज दिमाग में होना चाहिए। आप जब असेंबली लैंग्वेज का कोड लिखते हो ना तो उनके सीक्वेंस के मुताबिक चल रहा होता है ये सब चीज़ें, मेमोरी एड्रेस के सीक्वेंस के मुताबिक नहीं चलता, sequence of assembly language code उसके मुताबिक सारी चीज़ें हो रही होती हैं। तो जो भी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगी वो प्रोग्राम काउंटर के अंदर मौजूद होगी, उसका एड्रेस। चलो अब ज़रा हम बात करते हैं इनकी डेफिनेशंस इंडिविजुअली, आपसे वो लिखवाएगा तो उसको लिखना आना चाहिए। अब ज़रा आप लोगों का काम है, मेरा गला खुश्क हो गया, मैं पानी वानी पी करूँ। इसको लिखो जल्दी से सब।
अच्छा भाई ये हो गए, इनको देख लो यूट्यूब वालों पॉज करके फिर इनको लिख लेना अगर लिखना हो, वरना नोट से कर लेना। सही। तो एक दफ़ा सारे देख लेते हैं। Program counter stores the address of the next instruction to be fetched. Memory address register stores memory address where data is to be read from. भूल जाओ तो इनके नामों से देख लेना। Memory address register, memory address register, सही है, बहुत आसान है। Memory data register, data register stores data that has just been read from memory. CIR मतलब करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, सब चीज़ें नाम के अंदर मौजूद है यहाँ। Store the instruction that is currently being executed. IX, ये क्या चीज़ है IX? ये आपके असेंबली लैंग्वेज में डिटेल में एक्सप्लेन हुआ हुआ है, इसकी जो भी वर्किंग है वो सब इसमें मौजूद है। इंडेक्स रजिस्टर होता है, it is used for indirect addressing. ACC accumulator, ये भी असेंबली लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट है, वहाँ पर डिटेल में हमने डिस्कस किया हुआ है। Is the register where the data is worked on, इसको कहते हैं जनरल पर्पस रजिस्टर, सही है, कहते नहीं, ये basically type of general purpose register. Status register क्या होता है? Is interpreted as independent flags, ये फ्लैग्स की तरह होते हैं स्टेटस रजिस्टर्स, और ये बेसिकली किसी भी पर्टिकुलर इवेंट के मुताबिक हम उनकी वैल्यूज को स्टोर कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल किसी भी पर्टिकुलर स्टेट्स की बात हो रही है कि आपकी जो सीपीयू है वो किस स्टेट में मौजूद है, उसका जो स्टेटस है वो सब कहाँ पर स्टोर हो रहा होगा, वो रजिस्टर के अंदर स्टोर हो रहा होगा, स्टेटस रजिस्टर के अंदर। Is interpreted as independent flag, each flag is set depending on an event, सही है। ये सब रजिस्टर्स के बारे में पूछता है, कभी वो बोल देगा कि भाई स्टेटस रजिस्टर और CIR को एक्सप्लेन करो, तो आपको एक्सप्लेन करना है। अगर वो आपसे बोलता है कि control unit arithmetic logic unit को एक्सप्लेन करो, तो उनको एक्सप्लेन करना है। कौन कौन से पॉइंट्स आएंगे जो मैंने लिखवाए हैं अभी आपको, सही है। इन सब चीज़ों के बाद हमारे पास है सिस्टम क्लॉक। सिस्टम क्लॉक को डिस्कस करते हैं। सिस्टम क्लॉक को डिस्कस करने के बाद हम लोग बसेस को डिस्कस करके और आज की क्लास को ख़त्म करते हैं। सिस्टम क्लॉक, एवरी कंप्यूटर, देखो चीज़ के पहले कॉन्सेप्ट के ऊपर बात कर लेते हैं। सिस्टम क्लॉक क्या होती है? देखो आपके सीपीयू की एक पर्टिकुलर क्लॉक स्पीड होती है, सही है। अब ये क्लॉक स्पीड क्या है, पहले क्लॉक स्पीड को समझना पड़ेगा, फिर हम सिस्टम क्लॉक को समझेंगे, सही है। आपके हर सीपीयू के ऊपर एक क्लॉक स्पीड है कि भाई वो कितनी इंस्ट्रक्शंस एक सेकंड के अंदर एग्जीक्यूट कर सकता है, सही है। तो ये जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं ये बेसिकली पल्सेस होते हैं। पल्सेस मतलब एक इंस्ट्रक्शन नहीं, आपने सीपीयू ने काम किया, fetch execute decode, fetch decode execute, fetch decode execute, instructions perform की। अब क्लॉक स्पीड क्या होती है कि आपका एक पर्टिकुलर सेकंड के अंदर कितनी इंस्ट्रक्शंस हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं। इसका यूनिट क्या है? इसका यूनिट है हर्ट्ज, सही है। किस चीज़ का? क्लॉक स्पीड का हर्ट्ज यूनिट है। अब हम हर्ट्ज में मेजर करते हैं। कुछ आप लोगों के जो पीसीज होते हैं, अगर सेटिंग्स में जाओ तो तुम लोगों को पता चलेगा, let me सी, अगर मुझे यहाँ पे मिल जाता है तो मैं भी दिखा देता हूँ, वरना सी क्या क्या मिल जाए। उम, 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 वैसे मैंने इसको अंडर क्लॉक किया हुआ है, तो मैं बताऊंगा क्या मतलब है इसका। देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है 2.2 गीगाहर्ट्ज एंड 2.21 गीगाहर्ट्ज। इसका मतलब क्या है कि 2.2 गीगा आपकी जो इंस्ट्रक्शंस है वो हम एक सेकंड्स के अंदर परफॉर्म कर सकते हैं, सही है। 2.21 गीगा या 2.2 गीगा इंस्ट्रक्शंस जो है हम परफॉर्म कर सकते हैं एक सेकंड के अंदर, सही है। अब ये वैरी करता है सीपीयू टू सीपीयू। अब मैं जरा इसके ऊपर और थोड़ी बहुत डिटेल में बात करता हूँ कि वैसे तो और इसमें बात होगी जब हम कंप्यूटर परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी सिर्फ एक इन जनरल बात कर रहा हूँ ताकि कल का जो लेक्चर होगा उसमें आप लोगों को क्लॉक स्पीड समझ आ जाए, क्योंकि अभी ये बात छिड़ गई है, सही है। तो अब ये जो स्पीड है ये वैसे मेरे लैपटॉप के मुताबिक बहुत कम है, सही है। मैंने इसको अंडर क्लॉक किया हुआ है बाय यूजिंग अ सॉफ्टवेयर। एक सॉफ्टवेयर आता है Intel, Intel extreme tuning utility, हम इसको कम कर सकते हैं अपनी क्लॉक स्पीड को, सही है। अब सपोज करो एक मोटर की एग्जांपल ले लो, किसी भी एक बाइक की एग्जांपल ले लो। होता क्या है कि जब हम स्पीड को तेज़ करते हैं, जैसे हमने स्पीड को तेज़ किया, अब आपकी मोटर तेज़ होगी, तो बेसिकली आपने कम क्यों किया, मैं बता रहा हूँ, सब चीज़ें बता रहा हूँ। तो जब भी हम स्पीड को तेज़ करते हैं किसी भी चीज़ की, जैसे बाइक है, हम स्पीड तेज़ करते हैं तो आप बाइक जो होती है आपकी वो गर्म होना स्टार्ट हो जाती है। बिल्कुल सेम सिनेरियो आपके सीपीयू के अंदर भी होता है। आप उससे ज़्यादा प्रोसेसिंग करवा रहे हो सेम, मतलब अगर मैं इसको इंक्रीज कर देता हूँ, सपोज करो मैं इसको कर देता हूँ फोर गीगाहर्ट्ज कर देता हूँ, मैं इसको ओवरक्लॉक भी कर सकता हूँ, सही है। सब चीज़ें पॉसिबल है, इंटेल एक्सट्रीम ट्यूनिंग यूटिलिटी है, उसमें प्लीज़ घुसना मत बगैर किसी नॉलेज के, पूरा सीपीयू आपका उससे इजीली उड़ सकता है। तो पहले ही वार्न कर रहा हूँ, उसमें घुसना मत अभी बगैर नॉलेज के ख़ास तौर पे। तो आप जो है ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं, अंडर क्लॉक भी कर सकते हैं। मैं अगर स्पीड बढ़ाना चाहूँ अपने सीपीयू की, मैं बढ़ा सकता हूँ, सही है। एक कैपेसिटी है फिक्स, लेकिन फिर भी आप इंक्रीज कर सकते हैं, सही है। अब सपोज कि मैं फोर गीगाहर्ट्ज कर देता हूँ, अब मैं उसको जो पावर कंजम्पशन है मैं उसको उतना ही दे रहा हूँ, तो अब मैं, लेकिन मैं उसे काम ज़्यादा करवा रहा हूँ। जब मैं उसे काम ज़्यादा करवा रहा हूँ तो होता क्या है कि अब वो आपका हीट होना स्टार्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास जो लैपटॉप है, मेरे पास है गेमिंग लैपटॉप एच पी ओमेन, सही है। इसके अंदर इश्यूज क्या है कि इसके अंदर सीपीयू तो है ही है ही, उसके साथ इसका ग्राफिक कार्ड भी है जी टी एक्स टेन सिक्सटी। अब जब इसमें टेन सिक्सटी भी लगा हुआ है तो अब मसला क्या आएगा कि इसमें हीटिंग इश्यूज बहुत ज़्यादा आ जाते हैं मेरे पास। जब भी मैं कोई अगर गेम खेल रहा हूँ तो मेरे पास लैग होगा, लैग लैग से मतलब क्या है, मेरे फ्रेम्स ड्रॉप होंगे, क्योंकि वो आपको हीटिंग को जो है वो मैनेज कर रहा होता है, सारी चीज़ों के फ्रेम्स जो है वो चेंज हो रहे होते हैं हम लोग के, फिक्स नहीं रहते। सही है। तो अब मुझे पता है कि भाई मेरा पीसी जो है वो बहुत ज़्यादा हीट अप हो रहा है, तो मैंने क्या किया, by using a software Intel Extreme Tuning Utility, मैंने अपने जो प्रोसेसिंग स्पीड है उसको कम कर दिया और वॉल्ट को मैंने इंक्रीज कर दिया, वॉल्ट्स को कम कर दिया और अपने अ, जो मेरी क्लॉक स्पीड है उसको भी मैंने कम कर दिया। तो इससे क्या हुआ कि भाई अब मेरे पास जो हीटिंग इश्यूज है वो मेरे पास खत्म हो गए। ऑल्दो मेरी थोड़ी प्रोसेसिंग उससे फर्क आ रहा है, उसमें थोड़ी चीज़ें जो हल्की हो जाती हैं, लेकिन फिर भी मेरे जो हीटिंग प्रॉब्लम थी वो सॉर्ट आउट हो चुकी है। सही है। ज़रूरी बहुत होती है भाई, two point two gigahertz, two point two one gigahertz बहुत है, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो ये सब चीज़ें मैनेज करनी होती हैं, आपको देखना पड़ता है कि आपको हीटिंग का इश्यूज हैं। अगर आपको हीटिंग के इश्यूज नहीं है, बहुत अच्छे फैंस लगे हुए हैं, सर्कुलेशन एयर फ्लो अच्छा है आपके लैपटॉप में, फिर आप जो है आप उसको इंक्रीज कर देते हैं। सही है। जब मैं गेम खेलता हूँ तो मैं उसको कम कर देता हूँ, जब मैं नॉर्मल प्रोसेसिंग करता हूँ तो मैं उसको इंक्रीज कर देता हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी क्लॉक स्पीड होती है। अब इस क्लॉक स्पीड को मेंटेन करने के लिए we use something which is known as your system clock. सही है। इन सब चीज़ों को सिंक्रोनाइज करने के लिए, इन सब चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, क्लॉक स्पीड को संभालने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए we use a system clock. System clock क्या है? It's a built in clock in your central processing unit. Every computer contains an internal clock that regulates the rate at which the instructions are executed. सही है, जो कि सिर्फ मेजर करती है कि किस पर्टिकुलर रेट पे आपकी इंस्ट्रक्शन जो है वो एग्जीक्यूट हो रही है by using a system clock. CPU requires a fixed number of clock cycles that, that uh, एक second, CPU requires a fixed number of clock cycles to execute each instruction. उसको चेंज कर दो थोड़ा बहुत, to execute each instructions. Used to synchronize all the operations. जितने भी आपके ऑपरेशंस हो रहे हैं उन सबको सिंक्रोनाइज करता है क्या? सिस्टम क्लॉक। सही है। अगर अब आपको एक्सप्लेन करने को कहें तो वो अब आप इजीली एक्सप्लेन कर सकते हो कि सिस्टम क्लॉक क्या होती है। ये तीन पॉइंट्स आपको लिखने पड़ेंगे। तो ये क्लॉक स्पीड के बारे में हम और डिटेल में लिखेंगे, आ, समझेंगे, लिखेंगे भी जब हम कंप्यूटर परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। सही, अभी फ़िलहाल नहीं कर रहे तो अभी यहीं तक रहते हैं, सिस्टम क्लॉक को यहीं तक रखते हैं। बस एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मुझे और करवाना है आप लोगों को, इसको लिख लो जब तक। इसके बाद जो कॉन्सेप्ट है वो है आपका डाटा ट्रांसफर से हवाले से बात करनी है। हो जाए तो मुझे बता देना ताकि मैं आगे बढ़ूँ।
हो गया, चलो बेहतरीन। अच्छा अब जरा यहाँ पे देखो, अब हमारे पास ये अलग अलग कंपोनेंट्स हैं। पॉइंट टू एक्सप्लेन कर दूँ, एक सेकंड रुक जाओ। CPU requires a fixed number of clock cycles to execute each instruction. देखो अब आपके हर एक इंस्ट्रक्शंस की ना कुछ उनको पर्टिकुलर साइकिल्स चाहिए होती हैं। जैसे एक इंस्ट्रक्शन है जो आपकी पाँच साइकिल्स में कंप्लीट हो जाती है और कुछ इंस्ट्रक्शन जो कि सिर्फ एक साइकिल से उसको रिक्वायर्ड होती है। तो ये सब चीज़ें मेंटेन कौन करता है? सिस्टम क्लॉक करता है। सीपीयू जो है उसको fix number of clock cycles चाहिए होती हैं, जैसे पाँच साइकिल, छः साइकिल, सेवन साइकिल्स, वन साइकिल, किसी भी एक इंस्ट्रक्शन को वो इंस्ट्रक्शन टू इंस्ट्रक्शन वेरी करता है। तो इन सब चीज़ों को मेंटेन करने के लिए सिस्टम क्लॉक ज़रूरी होती है आपके पास, इन सब चीज़ों को, इन प्रोसेसेस को सिंक्रोनाइज करने के लिए। सही है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब मुझे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट डिस्कस करना है, पहले मैं ज़रा इसको यहाँ पे नोट्स ले आऊँ अपने, फिर मैं इसको समझाता हूँ। सवाल ये आता है, how data are transferred between various components of computer system. अब ज़रा इसके कंपोनेंट सिस्टम्स की बात करते हैं, कंप्यूटर सिस्टम्स की बात करते हैं। अच्छा, ये वॉन न्यूमैन आर्किटेक्चर है, ये बेसिकली सिर्फ एक छोटा सा चिप नहीं है, सीपीयू नहीं है, ये एक पूरा सीपीयू है आपका, एक पूरा आर्किटेक्चर है, पूरा कंप्यूटर है आपका। सही है। अब आपके पास इसके अंदर अलग अलग चीजें मौजूद हैं। We have memory, एक अलग कंपोनेंट है। We have CPU which is basically a different component. We have input output devices which is a different component. सही है। अब ये जब डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं तो हमें इनके दरमियान डाटा को ट्रांसफर करना होता है। ये जो एरोज बने हुए हैं ना, ये बेसिकली कुछ शो कर रहे हैं कि ये आपके डाटा ट्रांसफर करने के तरीके हैं। सही है। अब हम इस्तेमाल क्या करते हैं, हम इसमें इस्तेमाल करते हैं तीन पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ बसेस। सही है। अब जरा इनको स्टडी करते हैं। How data transferred between various components of the computer system. We have three types of buses. We have data bus, address bus, control bus. तीनों के अपने काम हैं और सब चीज़ें वैरी करती हैं, इनके काम के मुताबिक वैरी करेंगी। सही है। पहले हम बात करते हैं डेटा बस के बारे में। It carries data, नाम के मुताबिक देखो, it carries data between processor and memory. जो भी पर्टिकुलर वायर, जो भी पर्टिकुलर वायर आप लोगों का डाटा कैरी करेगा बिटवीन प्रोसेसर एंड मेमोरी, वो डेटा बस कहलाएगी। बाई डायरेक्शनल बस होती है। बाई डायरेक्शनल बस मतलब आपके प्रोसेसर से मेमोरी में डाटा जा रहा है और मेमोरी से प्रोसेसर में डाटा आ रहा है, तो बाई डायरेक्शनल हो गया। सही है। It is use to exchange data. Data को एक्सचेंज करता है। एक्सचेंज का मतलब क्या होता है कि हम लेते हैं और देते हैं। That means कि आप उसको डाटा दे भी रहे हैं और डाटा ले भी रहे हैं। सही है। तो एक्सचेंज के वर्ड पे फोकस रखना कि बाई डायरेक्शनल है, तो इस वजह से we exchange data.
Carries data between processor and memory. It's a bidirectional bus. Bidirectional को कैसे शो करते हैं? By using two arrows, one in upward direction and one in downward direction. या तो वो सेपरेटली ड्रॉ हुए हुए होंगे या तो a single arrow होगा which shows bidirection by the faces of their arrows. सही है। सबसे पहली बस कौन सी है? We have data bus which carries data between processor and memory. Bidirectional bus होती है, it is used to exchange data. अब एग्जामिनर आप लोगों को सवाल कैसे देगा? वो आपसे बोलेगा कि भाई डेटा बस को एक्सप्लेन करो। सही है। So you are suppose to write these three points. और अगर वो आपसे बोले कि भाई डेटा बस को आइडेंटिफाई करो, सही है, वो एक वायर आपको डायग्राम का क्वेश्चन आता है, उसकी मैं एक तुम लोगों को की बता दूंगा, तो उसको बहुत आराम से सॉल्व हो सकता है। कोई भी अगर ऐसा एरो जिसके पास बेसिकली दो आ, आके एरोज हों और वो प्रोसेसर और मेमोरी के दरमियान डाटा को ट्रांसफर कर रहा हो, तो उसको हम डेटा बस नेम कर देंगे। जैसे अगर मैं कहूँ ए, इसको ये नाम दे दिया मैंने ए, तो वो आपसे बोलेगा कि भाई इसको एक्सप्लेन करोगे ए है क्या, तो आप लोग बोलोगे डेटा बस है। तो वो भी हम इसके सवाल देख लेंगे। चलो दूसरी बस है हमारे पास एड्रेस बस। नाम के ऊपर focus, address bus. It's a unidirectional bus, मतलब वन वे है सिर्फ, that carries signals related to memory address between processor and memory. सिर्फ और सिर्फ वन वे आपकी बस होती है, यूनी डायरेक्शनल है। बाय मतलब टू, यूनी मतलब सिंगल। यूनी डायरेक्शनल बस है, एड्रेस को कैरी करेगी, that carries signals related to memory address. जितने भी मेमोरी एड्रेस से रिलेटेड सिग्नल्स हैं वो हम एड्रेस बस के थ्रू सेंड करेंगे बिटवीन प्रोसेसर एंड मेमोरी। कोई भी अगर ऐसा आपके पास वायर कनेक्ट हुआ हो जो कि प्रोसेसर और मेमोरी के हो, अ, के दरमियान हो और वन वे हो सिर्फ, तो उसे हम लोग कहेंगे एड्रेस बस। वो कैरी क्या करेगा? It will carry signals related to memory address. तीन पॉइंट्स लिख लो जल्दी से। आवाज़ लैग कर रही है मेरी? सबको क्लियर है? मंजिल, जैनब, आवाज़ सही आ रही है? हम्म, सबको सही है। I guess तुम्हें सही करना पड़ेगा मोहम्मद। हम्म, यहाँ पे तो क्लियर है, सही है। एड्रेस बस हो गई, द लास्ट वन, और आज के लिए भी आखिरी चीज़ that we are suppose to study as control bus. Control bus क्या है? It basically transmit signals between control unit and other components. सही है, बाई डायरेक्शनल होती है, जितने भी कंट्रोल यूनिट से सिग्नल्स जाएंगे वो आप लोग के कंट्रोल बस ट्रांसफर करता है। It's a bidirectional bus. चलो लिख लो जल्दी से इन दो पॉइंट्स को कंट्रोल बस के बारे में। इसके बाद हम लोगों ने करना है factors affecting the computer performance. फिर एच डी एम आई है, वी जी ए पोर्ट्स वगैरह हैं, उन सब चीज़ों को डिस्कस करना है। इंशाल्लाह इसको कोशिश करते हैं कि कल ख़त्म हो जाए आप लोगों का ये चैप्टर। सही है।
उसको नोट डाउन कर लो जल्दी से। And that's it for today. Okay ji, tata bye bye.